वो तो हाँ भाई करें शुरू। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Samsung की तरफ से एक नया फ़ोन आने वाला है, Samsung A32। A42 already launch हो चुका है बाहर, उसकी वीडियो आपको जल्दी मिल जाएगी हमारे चैनल पर। तो चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, because इस साल से पहले हमें 8 लाख की फैमिली कंप्लीट करनी है। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। बेसिकली यहाँ पर हम Samsung A32 की बात करने वाले हैं। Samsung A32 का बैक पैनल का डिज़ाइन आ चुका है। आपको खुलकर बताऊँ तो यहाँ पर ऑलमोस्ट सारी स्पेसिफिकेशन आ चुकी है, सिवाय उसकी बैटरी और फ्रंट में जो आपको कैमरा सेंसर देखने के लिए मिलेगा उसके अलावा। तो यहाँ पर क्या है फ़ोन के बारे में, तो सबसे पहले मैं बता दूं ये Cheapest 5G smartphone होने वाला है Samsung की तरफ से। एंड इसके अंदर जो प्रोसेसर है, जो यहाँ पर आपकी स्पेसिफिकेशन देखने के लिए मिलने वाली हैं, काफ़ी सारे लोगों को एक्साइटेड कर सकती हैं कि Samsung के फ़ोन के लिए वेट करा जाए। अभी काफ़ी सारे ब्रांड नए नए फ़ोन लाने वाले हैं, जैसे कि आपको पता भी है Mi 10i आया है 108 मेगापिक्सल के साथ, बट स्टिल लोगों को वो इतना पसंद नहीं आ रहा। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आपको वो कितना पसंद आया। और उसको लेकर काफ़ी सारे लोग मुझसे पूछ रहे हैं भाई इसे बाय करना चाहिए, Realme X7 series की तरफ वेट करना चाहिए। तो मैं कहूँगा कि ज़रूरी नहीं है कि आप इन दोनों कंपनियों के लिए वेट करो, आप इस बार Samsung को भी मौका दो, क्योंकि Samsung इस बार आपको Exynos का प्रोसेसर नहीं देने वाला मिड रेंज के अंदर, जितना मैंने अभी तक लीक्स के हिसाब से देखा है। यहाँ पर आपको A52 के अंदर भी मैंने बताया कि वहाँ पर 4G variant होगा 720G processor के साथ, Snapdragon and 5G phone होगा 750G processor के साथ। तो आप इस बार वेट करिए Samsung के फ़ोन के लिए। खैर यहाँ पर हम अभी Samsung A32 की बात कर रहे हैं। तो Samsung A32 के अंदर जो आपको प्रोसेसर देखने के लिए मिलने वाला है ये है Dimensity 720 processor. अब ये प्रोसेसर और Snapdragon 760 5G processor almost बराबर ही हैं। इवन Dimensity 720 कहीं कहीं बेटर निकल कर आ रहा है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैं दोनों को ऑलमोस्ट बराबर बोलूंगा, लेकिन मैंने आपको दिखाया था Dimensity 800U versus Snapdragon 750G वाली वीडियो के अंदर, वहां पर थोड़ा बहुत फर्क था ऑन पेपर, लेकिन जो रियलिटी में फर्क आया था उसमें Snapdragon 750G winner था। बट फिर भी मैं अगर देखूं तो Exynos से बेटर ही निकल कर आएगा Dimensity 720 processor. और यहाँ पर इस बार Samsung एक तरीके से किलर प्राइस पर आपको एक अच्छा प्रोसेसर देने वाला है। एंड जैसे मैंने बोला है कि ये सबसे सस्ता 5G smartphone होने वाला है Samsung की तरफ से, जो अभी रिसेंटली लॉन्च होने वाले हैं फ़ोन उनमें। अब यहाँ पर ये हो गई प्रोसेसर की बात। तो यहाँ पर नो डाउट प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा पावरफुल देखने के लिए मिलेगा आपको, और इस फोन का प्राइस 20,000 से कम ही होने वाला है। तो यहाँ पर अब बात करते हैं इसके बैक पैनल की। तो बैक पैनल आप देख सकते हैं, मेरे को एक काफ़ी अच्छा लगा, मतलब इतना सिंपल डिज़ाइन और इतना क्लीन लग रहा है। हालांकि यहाँ पर बैक पर अभी भी आपको प्लास्टिक देखने के लिए मिलेगी, लेकिन ये प्लास्टिक शाइनी नहीं है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा मैट फिनिश देखने के लिए मिलने वाली है। एंड यहाँ पर जो कैमरा मॉड्यूल है मेरे को काफ़ी अच्छा लग रहा है, डॉट डॉट डॉट। तो यहाँ पर कैमरा मॉड्यूल के बारे में बता देता हूँ, 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप होगा, एक 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा सेंसर, फिर 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, एंड यहाँ पर फिर 5 मेगापिक्सल का मैक्रो एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ देखने के लिए मिलने वाला है। तो यहाँ पर कैमरा सेटअप ठीक है प्राइस के हिसाब से, और जैसे मैं बोलता हूँ हमेशा नंबर पर मत जाओ, यहाँ पर ISP वगैरह भी अच्छा वर्क करना चाहिए। तो यहाँ पर ISP तो आपको मिल ही रही है डायमेंसिटी की। तो यहाँ पर ये चीज़ है। बाकी कैमरास के बारे में हम जब भी बात कर पाएंगे जब हमारे हाथ में फ़ोन होगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो ना तो लाइक जरूर कर देना, 10,000 लाइक्स का एम कराएं, 1000 कमेंट का।
अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ इसके फ्रंट के बारे में। तो फ्रंट में आपको IPS LCD panel मिलेगा और 6.5 इंच का यहाँ पर पैनल होने वाला है। अब यहाँ पर Samsung को थोड़ा इंप्रूव करना चाहिए था, यहाँ पर इन्हें कम से कम हाई रिफ्रेश रेट देना चाहिए था। हालांकि यहाँ पर आपको वी शेप डिस्प्ले देखने के लिए मिलने वाली है। एंड यहाँ पर जो चिन्ह है इसका साइज मेरे को थोड़ा ज़्यादा ही बड़ा लग रहा है, तो इस चीज़ पर काम करना चाहिए Samsung को। अभी खैर ये रेंडर्स हैं, बट मैंने देखा है कि जो लॉन्च से पहले रेंडर आते हैं वही ऑलमोस्ट कंफर्म होते हैं, तो यहाँ पर चिन्ह थोड़ी सी मुझे लग रही है कि ये थोड़ी कम करी जानी चाहिए थी। बाकी आपकी क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अब काफ़ी सारे लोग कहेंगे भाई बैक पर फिंगरप्रिंट नहीं है और फ्रंट में एमोलेड पैनल नहीं है, तो यहाँ पर फिंगरप्रिंट कहाँ है? तो आपको साइड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने के लिए मिलने वाला है इस फोन के अंदर। और इस फोन के अंदर eMMC 5.1 की स्टोरेज बताई जा रही है, बट मुझे लगता है कि UFS की डाली जाएगी स्टोरेज, क्योंकि ये जो लीक है eMMC वाली ये किसी तगड़ी सोर्स से नहीं आई है। तो मैं इसके लिए अभी टाइम लेना चाहूँगा और आप मुझे Twitter और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो अगर आपको लीक से रिलेटेड कुछ भी जानना है इस फोन के बारे में। और इसके अंदर जो बैटरी हो सकती है इसके बारे में भी कुछ भी नहीं पता, बट यहाँ पर थिकनेस को देखते हुए मैं बता दूं कि इसके अंदर हो सकता है कि आपको 6000 mAh का बैटरी देखने के लिए मिले 25 watt fast charging. तो यहाँ पर ये चीज़ें निकल कर आई हैं इस फोन के बारे में। तो कुल मिलाकर एक अच्छी सिक्योरिटी देखने के लिए मिलेगी आपको ए सीरीज़ के अंदर, जैसे कि आपको पता है कि नॉक सिक्योरिटी देता है, और यहाँ पर आपको हार्डवेयर प्लस सॉफ्टवेयर बेस्ड दोनों ही सिक्योरिटी मिलने वाली है। एंड Samsung ने एक चीज़ काफ़ी अच्छी कर दी, आपको पता है कि Samsung M51 से कि इसने अपडेट के बाद जो इसकी वाइब्रेशन मोटर है उसको हैप्टिक्स में काम में लेना चालू कर दिया। तो इस बार आपको इसमें हैप्टिक्स देखने के लिए मिलेंगे, भले यहाँ पर वाइब्रेशन वाले मिले, बट यहाँ पर आपको हैप्टिक्स देखने के लिए मिलने वाले हैं और सिक्योरिटी देखने के लिए मिलने वाली है नॉक्स की। तो इस फोन के अंदर वो सारी चीज़ें जो आपको चाहिए, बट आप कहीं ना कहीं हाई रिफ्रेश रेट मिस करने वाले हो, यहाँ पर आप पंच होल मिस करने वाले हो, जो कि ऑब्वियस सी बात है मैं भी करने वाला हूँ। यहाँ पर जो चिन का साइज है काफ़ी ज़्यादा बड़ा देखने में लग रहा है। तो यहाँ पर आप इस फोन का वेट कर सकते हो जस्ट because ये Samsung की तरफ से एक अच्छी सिक्योरिटी के साथ मिल रहा है, आपको प्रॉपर अपडेट देखने के लिए मिलेंगी और इस बार इन्होंने बिल्ड भी इंप्रूव कर दिया है और यहाँ पर आपको एक पावरफुल प्रोसेसर तो मिल ही रहा है। तो फाइनल भाई वाली ओपिनियन जैसे कि आपका भाई देता भी आपको, तो देखो हम ना एक अच्छे प्रोसेसर के लिए Xiaomi या Realme की तरफ भागते हैं, लेकिन इस बार मैं कहूँगा कि वेट करिए Samsung के डिवाइस के लिए भी। जैसे मैंने बताया Samsung ने Exynos processor को निकाल फेंका है, तो आप उसके लिए वेट कर सकते हैं। और एक यूज़र एक्सपीरियंस वाली चीज़ होती है जो कि आप 1-2 महीने के अंदर जज नहीं कर सकते। जब आप 4-5 महीने के लिए फ़ोन चलाएंगे उसके बाद जब आपको अपडेट मिलेंगी तो उसके बाद आपको पता चलेगा कि Samsung कहाँ पर स्टैंड करता है, क्योंकि Samsung की जो अपडेट है वो Realme और Redmi से फार बेटर है। वहाँ पर आपको कोई नया बग देखने के लिए नहीं मिलता और मिलता भी है तो वो जल्दी से जल्दी फिक्स कर देता है Samsung. तो इस बार आप Samsung के फ़ोन की तरफ जा सकते हैं और यहाँ पर आपको नॉक सिक्योरिटी भी मिलती है जो कि Xiaomi और Realme जैसे ब्रांड नहीं प्रोवाइड कराते हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर बेस। तो यहाँ पर आप Samsung के फ़ोन की तरफ वेट कर सकते हैं। और ये वीडियो किसी की तरफ से स्पॉन्सर नहीं है, बस एक भाई वाली ओपिनियन मैंने आपको दी है। अब आपकी मर्जी है, कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि किसकी तरफ से पेड थी ये video. By the way channel पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। 8 लाख की फैमिली कंप्लीट करनी है इस साल से पहले आपके भाई को, और ज्वाइन हो जाओ यार। और वीडियो अच्छी लगे तो 10,000 लाइक्स का एम किया है तो उसे कंप्लीट कर देना हो सके तो। सो that's it guys, मिलते हैं जल्दी कूल और एक्साइटिंग वीडियो में। तो जब तक के लिए जॉन मैं guys, to watch your heart stay in with HFV Unbox guys, bye.